Hello friends, Krishna adenium में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो summer season में अडेनियम की कैसे केयर करें इस टॉपिक पर है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपको पता ही होगा summer season adenium के लिए बेस्ट माना जाता है, क्योंकि summer season में ही अडेनियम में न्यू शूट्स आना स्टार्ट होते हैं और ज़्यादातर फ्लावरिंग summer season में ही होती है। अप्रैल और मई में अडेनियम अपने असली रूप में आता है और फुल ब्लूम करता है। मैंने पहले ही इस टॉपिक पर वीडियो बनाया है कि कैसे अडेनियम को summer के लिए प्रिपेयर करें। मेरे कुछ अडेनियम ब्लूमिंग पर है और कुछ में बर्ड्स बनना स्टार्ट हो चुका है और जिनकी मैंने ग्राफ्टिंग की थी उनकी भी ग्रोथ अच्छी चल रही है। बस कुछ बातों का ध्यान रखेंगे तो अडेनियम को ग्रो करना कोई भी मुश्किल काम नहीं है और कम केयर में भी चलने वाला प्लांट है। अगर एक बार हम इसे अच्छे से लगाना सीख जाते हैं तो हमेशा के लिए ये हमारे गार्डन में रहता है। अगर हम summer में अच्छे से केयर करते हैं तो ये नवंबर दिसंबर तक फ्लावरिंग करता है। पहली बात यह है कि हम इसे कहाँ रखें। अगर प्लांट मैच्योर है, मतलब तीन साल से बड़ा है, तो हम इसे फुल सनलाइट में रख सकते हैं। अगर प्लांट छोटा है, दो साल साल तक का, तो सिर्फ दोपहर तक की सनलाइट मिले ऐसी जगह पर ही रखें, क्योंकि मई की धूप हमारे छोटे अडेनियम को डैमेज कर सकती है। और हर हफ्ते अपने प्लांट को 45 डिग्री में रोटेट करते रहना है ताकि सनलाइट प्लांट पर सभी साइड में मिले और प्लांट सभी साइड से ग्रो करे। नहीं तो जिस साइड से सनलाइट मिलती है सिर्फ उसी तरफ इसकी ग्रोथ होती है और दूसरी तरफ ग्रोथ रुक जाती है। दूसरी बात यह है कि हमें इसे कौन सा फर्टिलाइज़र देना है। मई महीने में ज़्यादा धूप होती है तो हमें केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ अवॉइड करना है। मोस्टली ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का ही यूज़ करें या फिर लिक्विड फर्टिलाइज़र का भी यूज़ कर सकते हैं। फर्टिलाइज़र का यूज़ स्प्रे या फिर रूट्स में जब भी देना हो तो इवनिंग में ही दें। इससे रात भर प्लांट सारा फर्टिलाइज़र एब्जॉर्ब करता है, इससे ग्रोथ भी अच्छी होती है। तीसरी बात यह है कि हमें अडेनियम को वाटरिंग कब करना है। summer season में सभी प्लांट्स को इवनिंग में ही वाटरिंग करना चाहिए। हमारे अडेनियम को भी इवनिंग में ही वाटरिंग करना चाहिए, क्योंकि मॉर्निंग में वाटरिंग करने से दिन भर पूरा वाटर धूप से उड़ जाता है और प्लांट्स वाटर एब्जॉर्ब नहीं कर पाते और दोपहर में मिट्टी और रूट्स दोनों गर्म होते हैं। ऐसे वक्त अगर हम वाटरिंग करेंगे तो रूट्स डैमेज होने का ज़्यादा खतरा रहता है। जब भी वाटरिंग करें तब फुल वाटरिंग करना है, ड्रेनेज होल से वाटर नीचे आने तक।
इससे प्लांट के नीचे तक के रूट्स को भी वाटर मिल जाता है। चौथी बात यह है कि आप अपने जो मिट्टी में पॉट्स है, उसमें मल्चिंग करें। मल्चिंग के लिए आप कोकोपीट, राइस खस्क या फिर ड्राई लीव्स का भी यूज़ कर सकते हैं। इससे प्लांट के टॉप सॉइल से मॉइस्चर नहीं उड़ेगा। अगर आपने अपने छत पर पॉट में अडेनियम लगाया है तो आपको इसे थोड़ा ऊँचा उठाकर रखना है। इस पॉट के नीचे कोई भी ईंट या फिर स्टैंड पर आप इसे रख सकते हैं। इससे छत की गर्मी से प्लांट बचा रहेगा और रूट्स को भी वेंटिलेशन मिलेगा, जिससे रूट्स डैमेज नहीं होंगे। बस इन कुछ बातों का आपने ध्यान रखा तो आपका एडेनियम सालों साल आपके गार्डन में फ्लावरिंग करता रहेगा।